पापा इस्कूटर थोड़ा तेज चलाओ मज़ा नहीं आ रहा है ए मज़ा नहीं आ रहा है बेटा लाथ मार कर इस्कूटर से नीचे फैकूंगा तम मज़ा आएगा चलाओ चलाओ तेज चलाओ हाँ पापा तेज चलाओ पिट्टू तेरे पापा को इस्कूटर तेज चलाने में दर लगता है डर क्या है अरे चुक पापा डर पोक है आपा डर पोग है आता आदा पर पोग ब में डर पोक नहीं हूं अब देख मैं कितना तस दो जलाता हूं अरे रोक मार दिया पापा, ये हमारे पडोस के अंकल है अंकल अंकल पापा, ये आपने क्या कर दिया पडोसी, ए पडोसी उठ उठ, ये तो मर गया है, मर गई, अच्छा, अब आपको पुलिस पकड़ के ले जाएगी, क्या करू मैं अब, सब तेरी वजह से हुआ, अई, ओई, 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 इससे पहले कोई देख ना ले, इस लाश को उठा कर अंदर ले चलते हैं, हाँ, हाँ, च यहाँ पीछे चुपा दो, हाँ, हाँ, दरवाजा बंद कर, हाँ, हाँ, बिट्टू की मा, अगर मुझे पुलिस ने पकड़ कर जेल में बंद कर दिया, तो फिर इन छोटे-छोटे बच्चो का क्या होगा, क्या हो गया ये, पापा, आप चिंता मत करो, मैं देख लूँग अब आराम से रहना जेल में, अरे चुप, सब तेरी वजह से हुआ, दिमाग खराब कर रहा है, सोच सोच कर, रात हो गई है, लेकिन कुछ समझ मैं ही नहीं आ रहा, क्या करूं मैं, पापा, करना क्या है, सोजाओ, जो होगा देखी जाएगी, ज्यादा से ज्यादा क्या जेल चले जाओगे, रात को कौन आया होगा, बिट्टु देख, हाँ, देखता हूँ, आँटी, पापा, पडोस के आँटी आई है, बिट्टु, तुने अपने अंकल को देखा, ना, हमने नहीं देखा, है ना पापा? हाँ, हमने नहीं देखा, भाई साहब, नमस्ते, हाँ नमस्ते, भाई साहब मेरे पती आज दिन में बाहर रोड में घूम रहे थे, पता नहीं कहां चले गए, मुझे उनकी चिंता हो रही है, पता नहीं कहां चले गए, हमको क्या पता, कहां चले गए, आंटी, बैठो बैठो, हाँ हाँ, चाई खाओगे, बिस्कुट पीओगे, य नीद आ रही है, है ना पापा, हाँ हाँ, हमारा सोने का टाइम हो रहा है, जाओ जाओ जाओ, अब मैं पुलिस को बुलाती हूँ, पुलिस धुड़ेगी तेरे अंकल को, मेरे पती, कहां चले गए, मैं आ रही हूँ धुड़ने, बिट्टु के पापा, मुझे डर लग रह है, अगर हमारे घर पुलिस आ गई, तो क्या होगा, क्या होगा, मम्मी, ऐसे उदास होकर, क्या होगा, अब जो होणा है, होकर रहेगा, पुलिस आ गई, फिर रोना ही तो है, थोड़ा हस लो, अच्छा लगेगा, हस लो, अब बोलू कैसा लग रहा है हाँ अच्छा लग रहा है पापा आप भी हसो क्या पता कब पुलिस आ जाए फिर रोना ही तो है हसो हसो अब बताओ कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है थोड़ा जोर से हसो ऐसे यह हुई ना बात, अब जो और से हसो इसे अरे चुप, पागल हो तुम कौन आया होगा बिट्टू की मा, मुझे डर लग रहा है हम चोर और ढाकू है अगर किसी ने हल्ला किया मैं गोली मार दूँगा घर में जितना रुपिया पैसा है सोन आचादी है घर में जितना सामान है निकालो, निकालो पापा, देखो, चोर आ गए आओ, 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 स्वागत है आपका ए? पहली बार कोई चोर का स्वागत कर रहा है आई, आई, ए? चोर भाईया चले जाओ, आज हम बहुत परेशान हैं, बहुत परेशान किसी दूसरे दिन चोरी करने आना, जाओ, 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 जाओ अरे चुप चले जाओ, ए? घर में सामान है लेकर आ। और जितना रुपिया पैसा है मुझे दे दो, जल्दी दो हाँ हाँ मैं लेकर आता हूँ रुको हेलो, आंटी आपने पुलिस को बुलाया अरे क्यों बुलाया आपके पती हमारे घर में आ गए है हाँ हाँ बैठे हैं हाँ हाँ जल्दी आ जाओ और साथ में पुलिस को लेकर आना हाँ हाँ जल्दी आ जाओ अंकल, हमारे घर में कुछ नहीं है गोली मार दूँगा जल्दी लेकर आ हमारे घर के मालिक यहाँ पर छुपे हैं जो चाहिए इन से मागो बिट्टू, पागल है तू, अबे चुप कौन चुपा है अबे उठ, अबे उठ इसके पैर पकड अबे उठ जा, उठ, उठ पुलिस, पुलिस आ गई आउंटी, इन दो चोर ने आपके पती को मार दिया है, मार दिया, हाँ, मार दिया अरे, मैंने कम मारा जैसे ही अंकल हमारे घर में आए पीछे से ये दो चोर आ गए और हमारे घर में चोरी करने लगे आपके पती ने बोला, इनके घर में चोरी मत करो तो अंकल को पीट-पीट कर मार दिया मेरे पती को मार दिया मेरे पती अरे भाग, वरना पुलिस पकड़ के ले जाएगी अरे चोर, रुख जाओ, वरना मैं गोली मार दूँगा अरे मार दिया चोर भाग रहे थे, मैंने उनको गोली मार दी है चोर मर गए है ये लास को उठाओ चलो मेरे पती, मैं आ रही हूँ पापा, हम बच गए